एक कौन सी सब्जी होती है जो पित्र पक्ष में ब्रहामन को भोजन कराते समय नहीं बनाई जाती है आज हम आपको इस वीडियों बताएंगे कि स्रात प्रच्वें ब्रहामन को कौन से भोजन बनाएं और कौन से भोजन को भूल कर भीना बनाएं तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्स्राइब करें सबसे पहले यदि आप ब्राम्मण को सरात पच्च में भोजन करा रहे हैं तो आप ब्राम्मण को गुमडा और पत्ता गोवी जिसे हम पंदा गोवी भी कहते हैं कि सबजी भून कर भी ना खिलाएं पित्त पच्च में यह दो सब्जी ब्राम्मण को नहीं खिलाई जाती हैं सरात पच्च में ब्राम्मण के भोजन में तीन चीज़ें सबसे जरूरी होती हैं पहला दूद की खीर, दूसरा तुरूई की सब्जी, तीसरा पुरद की दाल का भोजन साथ पच्च में ब्रामर के भुजिन में ये तीन चीज आवश्च खिलाएं